Hey guys welcome to I T for you I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो आज की इस MCSA की वीडियो में हम लोग बात करेंगे DomainRenaming के बारे में कि हम एक्टिव डायरेक्टरी पे हम लोगों ने जो डोमेन बनाया है हम उसको कैसे रीनेम कर सकते हैं। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ जैसा कि आप सबको पता है कि हमारे डोमेन का नाम जो है वो है I T four U dot in यानी कि ये हमारा जो सर्वर है इसका नाम है I T four U dot in और यहाँ पर हमारी एक ए डी सी की मशीन है जो हमारी I T four U dot in पर कनेक्टेड है एंड हमारे पास यहाँ पर एक सी डी सी भी है जो कि हमारे I T four U dot in से कनेक्टेड है, यानी कि उनके बीच में जो ट्रस्ट है वो सी डी सी का है और एक एडिशनल डोमेन कंट्रोलर हमारे पास यहाँ पर अवेलेबल है। फॉर एग्जाम्पल गाइज, अगर आपके पास ऐसी कोई सिचुएशन आ जाती है कि आपकी कंपनी का जो नाम है वो चेंज हो रहा है या फिर किसी वजह से आपको अपने डोमेन का नाम चेंज करना है या कोई प्रोजेक्ट है या कोई भी रिक्वायरमेंट हो सकती है और हम चाहते हैं कि हमारा यहाँ से I T four U dot in का जो नाम है वो चेंज करके हम लोग यहाँ पर माइंड सोल डॉट इन करना चाहते हैं, यानी कि ये हमारा नया डोमेन नेम होगा जो कि हम लोग अपने सर्वर पर बनाना चाहते हैं। तो गाइज इस केस में हमें क्या करना होगा, या तो आप एक पूरी मशीन लीजिए, उसको फिर से दोबारा माइंड सोल डॉट इन के लिए बनाइए और उसमें सारे यूजर्स और जितनी भी हम लोगों ने कॉन्फ़िगरेशन की थी, सेटिंग की थी, वो सारी चीज़ें आपको करनी पड़ेंगी और शायद हो सकता है कि उसमें आपका काफ़ी टाइम भी लगे और आपकी जो कॉन्फ़िगरेशन लेवल जो आपने यहाँ पर किया हुआ I T four U dot in पर हो सकता है आपके से कुछ मिस हो जाए या हो सकता है वो सारी चीज़ें वहाँ पर ट्रांसफ़र ना हो। तो गाइज़ नया सेटअप हमें ना बनाना पड़े इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एग्जिस्टिंग डोमेन के नाम को रीनेम कर देते हैं। यानी कि फिलहाल अभी हमारा जो I T four U dot in है हमारे ए डी सी से भी कनेक्टेड है और हमारा यहाँ पर एक सी डी सी भी है जिसके साथ हमारा चाइल्ड डोमेन ट्रस्ट है। तो गाइज़ यहाँ से हम लोगों को क्या करना होगा कि अगर आप यहाँ पर देखेंगे हमारे यहाँ पर D S C P server भी I T four U dot in पर, dns सर्वर भी है, ग्रुप पॉलिसीज भी हमने लगाई हुई है, काफ़ी सारी चीज़ें हमने ऑलरेडी यहाँ I T four U dot in पर कॉन्फ़िगर की हुई है। तो अब अगर आपके पास ऐसी सिचुएशन आती है कि आपको ये डोमेन का जो नाम है वो चेंज करना है तो उसके लिए हमें क्या करना होगा। तो गाइज इस प्रैक्टिकल को कंप्लीट करने के लिए मैंने कुछ टेस्ट मशीन बना ली है। आप चेक पॉइंट का भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास चेक पॉइंट है, अगर आपका कोई एग्जिस्टिंग सर्वर उस पर आपने अगर चेक पॉइंट बनाया हुआ है तो आप उसके चेक पॉइंट भी यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल के लिए मैंने यहाँ पर एक सेपरेट मशीन्स बना ली है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं I T four U A D C और ये I T four U D C है। और यहाँ पर मैंने एक मशीन बनाई है विंडोज़ टेन एम वन और यहाँ पर एक विंडोज़ टेन एम वन की आप मशीन देख रहे हैं, ये मशीन ऑलरेडी डोमेन में ज्वाइन है I T four U dot in के साथ। तो सबसे पहले गाइस हमें क्या करना होगा, सबसे पहले हमें जाना होगा हमारे I T four U domain controller पर, जो हमारा डोमेन कंट्रोलर है, जो मेन हमारा डोमेन कंट्रोलर है। तो यहाँ से हम लोग सबसे पहले एक्सेस करेंगे dns को। अगर मैं यहाँ पर जाता हूँ dns में, तो dns में जाने के बाद यहाँ से मैं एक्सेस कर लेता हूँ फॉरवर्ड लुकअप जोन। तो फॉरवर्ड लुकअप जोन के अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पर I T four U dot in के नाम से ऑलरेडी प्राइमरी जोन बना हुआ है फॉरवर्ड लुकअप जोन के अंदर। तो गाइज अभी हमें यहाँ से क्या करना है, हमारा जो डोमेन नाम है, नया नाम हमने क्या रखा है माइंड सोल डॉट इन। तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से हम लोग एक नया प्राइमरी जोन क्रिएट कर लेंगे। तो उसके लिए हमें क्या करना है, फॉरवर्ड लुकअप जोन पे आप राइट क्लिक कीजिए, उसके बाद न्यू जोन, न्यू जोन पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट।
यहाँ से आपको चूज़ करना है primary zone, primary zone next, उसके बाद क्लिक करेंगे next to old DNS server running on both domain controller in this domain I T four U dot in, click next and यहाँ से आपको आपके जोन का नाम दे देना है। लाइक फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर देता हूँ Mindsoul dot in and click next and allow secure dynamic updates, click next and finish. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका एक नया प्राइमरी जोन बन गया है, लेकिन यहाँ पर अभी किसी भी तरह की कोई एंट्री नहीं है। अगर आप यहाँ पर I T four U dot in में देखेंगे तो यहाँ पर आपके पास काफ़ी सारी एंट्रीज है, यानी कि ये सारी entries I T four U dot in के लिए की गई है। अगर आपके पास नए डोमेन में ये एंट्रीज अवेलेबल नहीं होगी तो आपका नया डोमेन काम नहीं करेगा, यानी कि आप अगर रीनेम करेंगे तो वो काम कैसे करेगा, क्योंकि सारी dns की जो एंट्रीज है वो तो I T four U dot in के पास ही है। तो यहाँ से आप देख रहे हैं विंडोज़ टेन एम वन की मशीन है, ये डोमेन में ज्वाइन है तो इसकी होस्ट एंट्री यहाँ पर है, I T four U D C zero one यहाँ पर है, I T four U A D C zero one, यानी कि सारी जो डिटेल्स है वो अभी यहाँ पर है। और ये एंट्रीज़ क्यों मैटर करती हैं और कौन सी एंट्रीज से क्या होता है, ये सारी मैंने एक्सप्लेन किया है आपको dns की वीडियो में। अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी है तो आप dns की वीडियो ज़रूर देखिए, वहाँ पर मैंने ये प्रॉपर एक्सप्लेन किया है। तो गाइज़ मैंने यहाँ पर ऑलरेडी प्राइमरी जोन बना दिया है माइंडसोल डॉट इन के लिए। तो अगर मैं यहाँ पर जाता हूँ, अगर मैं आपको यहाँ से शो करता हूँ, अगर हम लोग sys D M dot C P L में जाते हैं और चेंज पे क्लिक करते हैं, क्लिक ओके, तो यहाँ पर देखिए गाइस हमारे पास कोई भी रीनेम करने के लिए यहाँ पर कोई भी ऑप्शन नहीं आ रहा है, यानी कि ये सब कुछ ग्रेड आउट है, यानी कि मेंबर ऑफ जो यहाँ पर देख रहे हैं सब कुछ ग्रेड आउट है, हम यहाँ से कुछ भी चेंजेस नहीं कर सकते हैं। तो हमारे पास यहाँ पर कोई जी ओ आई फीचर अवेलेबल नहीं है कि जहाँ से जाके हम लोग डोमेन का जो नाम है उसको रीनेम कर दें। ये हमें करना होगा कमांड प्रॉम्प्ट के थ्रू। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको ओपन करना है C M D and C M D पे राइट क्लिक करके मेक श्योर आप जो सी एम डी रन करेंगे वो रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करेंगे। अगर आप उसको डायरेक्ट ओपन कर लेंगे तो जो फंक्शन है वो प्रॉपरली रन नहीं हो पाएंगे। तो यहाँ से हमें क्या करना है, हमारे पास जितनी भी एंट्री है I T four U dot in के अंदर वो हमें सारी ट्रांसफ़र करनी है माइंडसोल डॉट इन के अंदर, यानी कि हमारा जो एग्जिस्टिंग डोमेन नेम है वहाँ से सारी एंट्री नए डोमेन नेम के अंदर जाएगी माइंडसोल डॉट इन के अंदर। सो गाइज यहाँ पर मैं एक कमांड का यूज़ करूँगा, एक कमांड होती है जिसका नाम है rendom, रेन एंड डोम, यानी कि रीनेम डोमेन। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि rendom dot E X E is a command line tool that is used to rename Active Directory domains. A domain rename is a complex operation that also requires other tools and processes in addition to using rendom dot E X E. तो बेसिकली एक कमांड लाइन टूल है जिसके थ्रू हम लोग अभी रीनेम करेंगे अपने एग्जिस्टिंग डोमेन को। तो यहाँ पर गाइज अभी हम लोग जो देख रहे हैं यहाँ पर जो हमारी डायरेक्टरी है, हम लोग सी यूज़र के अंदर हैं एंड उसके अंदर एडमिनिस्ट्रेटर के अंदर है। तो यहाँ से भी आप कंटिन्यू कर सकते हैं, लेकिन मैं क्या करूँगा, मैं डायरेक्ट सी ड्राइव का एक्सेस करता हूँ, फिर वहाँ पे हम लोग वो फाइल क्रिएट करेंगे। अदरवाइज़ आपको यूज़र्स में जाना पड़ेगा, फिर एडमिनिस्ट्रेटर में जाएंगे। तो उससे अच्छा है कि मैं यहाँ पर लिखता हूँ सी डी एंटर, उसके बाद आपको लिखना है C D space slash and उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं कि अब हम लोग डायरेक्ट सी ड्राइव में आ गए हैं। सी ड्राइव में हम लोग कहाँ पर आ गए हैं कि अगर आप यहाँ पर जाते हैं दिस पीसी में सी ड्राइव, तो हम लोग अभी यहाँ पर हैं।
तो गाइज़ अब मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ से कमांड टाइप करता हूँ। यहाँ पर मैं लिखता हूँ rendom R E N D O M. तो गाइज़ ये हमारी जो कमांड लाइन टूल है ये है rendom R E N D O M. अब अगर आपको ये नहीं पता है कि इससे आगे कौन कौन सी और कमांड हमें इसके साथ चलानी है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, space slash and question mark and enter. तो यहाँ से मैं इसको फुल स्क्रीन कर देता हूँ। तो गाइज इसमें आप देख सकते हैं कि आपके पास यहाँ पर सारी कमांड लाइंस आ गई हैं कि उसके बाद कौन कौन सी कमांड है। तो यहाँ से आप जो लिस्ट आ रही है, लिस्ट में आप देख सकते हैं list the naming context in the forest into a file text description using a XML format. उसके बाद आप देख सकते हैं upload, upload the auto generated script and prepare, execute, clean and यहाँ पर आपके पास जो भी आप कमांड उसके बाद रन करना चाहते हैं तो उसके बारे में डिस्क्रिप्शन भी दी है एंड उस कमांड का यहाँ पर नाम भी दिया है। यानी कि अगर आप लिखते हैं शो फॉरेस्ट तो display the forest structure as represented by its naming context contained in the list file using a friendly indented format. तो यहाँ पर आपके पास सारी कमांड्स यहाँ पर आ गई हैं। अगर आपको कभी भी देखना है कि इससे आगे कौन सी कमांड चलानी है तो आप यहाँ से भी ये रिमेंबर कर सकते हैं। तो अब स्टार्ट करते हैं। अगर मैं फिर से यहाँ पर लिखता हूँ rendom स्पेस, तो अभी मैं यहाँ से कौन सी कमांड लिखूंगा गाइस, मैं यहाँ से लिखना चाहता हूँ लिस्ट, क्योंकि अभी हमें यहाँ से लिस्ट चेक करनी है कि हमारे जो हमारा जो डोमेन है list the naming context in the forest into a file as a text description using a XML format. अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ space slash list L I S T and press enter, तो देखिए यहाँ पर आ गया है द ऑपरेशन कंप्लीटेड सक्सेसफुली। मैं यहाँ से इसको तो यहाँ से देखिए गाइस हमें हमारे पास जो ऑप्शन आ गया है द ऑपरेशन कंप्लीटेड सक्सेसफुली। तो अभी क्या हुआ गाइस, यहाँ पर दो जो ऑपरेशन कंप्लीट हुआ उसमें क्या हुआ कि हमारे सी ड्राइव में एक फाइल बन गई। अगर मैं यहाँ से जाता हूँ सी ड्राइव में तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डोमेन लिस्ट के नाम से ये फाइल एक्सएमएल फाइल बन गई है। तो अभी इसको क्या करना है, अगर मैं इसको नोटपैड में ओपन करता हूँ, राइट क्लिक अगर आप इसको करते हैं ओपन इन नोटपैड, तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास इसके अंदर हमारे डोमेन की डिटेल दी हुई है। तो हमारा जो डोमेन यहाँ पर जो है वो है I T four U dot in. आप देख सकते हैं यहाँ पर सब जगह I T four U dot in है, यहाँ पर भी देख सकते हैं I T four you. तो जहाँ भी आपको I T four you दिख रहा है वहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, वहाँ पर हम लोग रिप्लेस कर देते हैं माइंड सोल के साथ। यानी कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ mind soul, M Y N D S O L. तो मैं यहाँ इसको कॉपी कर देता हूँ। और गाइस सिर्फ आपको सिर्फ I T four you को रीनेम करना है, यानी कुछ और चीज़ आपको यहाँ से रीनेम नहीं करनी है। जहाँ भी आपको I T four you दिख रहा है, यानी कि हम लोग यहाँ पे I T four you जहाँ भी आपको दिख रहा है वहाँ से हम लोग ये चेंज कर देते हैं। और अगर आप ये चेक करना चाहते हैं कि I T four you और कहाँ पर है तो आप कंट्रोल एफ का भी यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पर अगर आप लिखेंगे I T four you, उसके बाद आप फाइंड नेक्स्ट कर सकते हैं, match cases and up and down, जो भी आप अगर आप यहाँ पे सर्च करना चाहते हैं तो आप सर्च भी कर सकते हैं। तो अभी फिलहाल हम लोगों ने यहाँ से माइंडसोल डॉट इन कर दिया है, यानी कि माइंडसोल कर दिया I T four U dot in की जगह। तो हमारा डॉट इन ऑलरेडी था, सिर्फ हम लोगों ने mind soul I T four U को हटा के माइंडसोल कर दिया है। तो मैं इस फाइल को यहाँ से सेव कर देता हूँ। तो यहाँ से इस फाइल को हम बंद करेंगे। और गाइज यहाँ पे अभी क्या करना है, यहाँ पे हम लोग एक दूसरी कमांड लिखेंगे show forest, F O R E S T, sorry इससे पहले मुझे लिखना था यहाँ पे random space slash show forest.
तो गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि माइंडसोल डॉट इन यहाँ पर आ गया है एंड जो D N S domain D N S जो हम लोगों ने बनाया था डोमेन dns जोन वो माइंडसोल डॉट इन यहाँ पर दिखा रहा है, फोर एस दिखा रहा है हमारा माइंडसोल डॉट इन। तो यहाँ से जो ऑपरेशन है वो कंप्लीट सक्सेसफुली हो गया है। तो अभी क्या करना है, हमें उस फाइल को अपलोड कर देना है। तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, फिर से वही कमांड रन करेंगे, rendom एंड स्पेस स्लैश। अभी क्या करना है, जैसे कि मैंने अभी आपको ऊपर दिखाया था सारी कमांड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी जो कमांड थी, तो मैं यहाँ से ये अपलोड अभी वहाँ पर करूँगा, यानी कि अपलोड कमांड यूज़ करूँगा, यानी कि वो जो है हमें अपलोड करना है। तो यहाँ से मैं करता हूँ अपलोड एंड एंटर। तो ये जो ऑपरेशन है वो भी सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया है। तो गाइज अब हमें क्या करना है, हम लोगों ने यहाँ से फाइल को अपलोड कर दिया है सक्सेसफुली, तो अब हमें सर्वर को प्रिपेयर करना है। तो उसके लिए भी यहाँ पर कमांड दी गई है, अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर ऑलरेडी सारी कमांड जो है यहाँ पर दी गई है, यानी कि यहाँ पर आप देख रहे हैं प्रिपेयर। तो मैं यहाँ पर जाता हूँ और यहाँ पर लिखता हूँ rendom space slash prepare and enter. तो गाइज़ यहाँ से आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारे पास आ रहा है waiting for DC to reply, waiting for DC to reply. तो ये क्या कर रहा था कि कॉन्टैक्ट कर रहा था कि इसके साथ और कौन से सर्वर कनेक्टेड है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं I T for U D C zero one, I T for U dot in was prepared successfully, I T for U A D C zero one, यानी कि ये हमारा एडिशनल डोमेन कंट्रोलर, ये भी कनेक्टेड था तो इसने उसको भी कॉन्टैक्ट किया। I T for U A D C dot I T for U dot in was prepared successfully, two servers contacted, zero server return error, यानी कि दो सर्वर थे वो उनको कॉन्टैक्ट कर लिया गया है और हमारे पास यहाँ पर कोई भी एरर नहीं आया है। तो ये ऑपरेशन भी जो है वो कंप्लीट हो चुका है। तो अभी क्या करना है गाइज, इसके बाद हम लोगों को एक और कमांड एग्जीक्यूट करनी है, यानी कि एक और कमांड लिखनी है जिसका नाम है एग्जीक्यूट। तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, rendom स्पेस स्लैश और यहाँ से मैं लिखता हूँ execute, E X E C U T E. और गाइज यहाँ से इस कमांड को रन करने के बाद क्या होगा, ये सिर्फ वेट करेगा waiting for D C to reply, और उसके बाद ये जो आपका आपकी जो सर्वर मशीन है वो ऑटोमेटिकली रीस्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास ऑप्शन आ गया you are about to sign out, इसको हम यहाँ से क्लोज़ करेंगे। तो आप देख सकते हैं ये मशीन जो है वो हमारी रीस्टार्ट हो रही है और रीस्टार्ट के बाद हम लोग आगे के स्टेप्स फॉलो करेंगे। तो अभी हमारे फ़िलहाल कुछ स्टेप्स रह जाते हैं, उसके बाद फिर हम लोग चेक करेंगे कि हम लोगों ने जो डोमेन को रीनेम किया है, यानी कि जो डोमेन का नाम रीनेम किया है वो प्रॉपर रीनेम हुआ है या नहीं। तो यहाँ से गाइस हम लोग लॉगिन कर लेते हैं फिर से हमारी डोमेन कंट्रोलर की मशीन पर। तो यहाँ से गाइस अगर अब मैं लोकल सर्वर में जाता हूँ तो अब लोकल सर्वर में जाने के बाद आप देख सकते हैं हमारे जो डोमेन का नाम है वो चेंज हो चुका है, यानी कि यहाँ पर अभी आ रहा है माइंडसोल डॉट इन। तो गाइस अभी फ़िलहाल हमें यहाँ से कुछ स्टेप्स और परफॉर्म करने हैं, उसके बाद हम लोग प्रॉपर चेक करेंगे कि हमारा जो dns जोन हम लोगों ने बनाया था वहाँ पर सारी एंट्रीज जो है वो ट्रांसफ़र हुई है या नहीं।
तो चलिए मैंने अब यहाँ से फिर से कमांड प्रॉम्प्ट ओपन कर लिया, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर किया है। तो अब मैं यहाँ से एक और कमांड लिखूंगा जो कि है जी पी फिक्सअप। तो मैं यहाँ से लिखता हूँ G P F I X U P G P fixup space slash old D N S colon I T four U dot in, यानी कि ये हमारा ओल्ड dns था, space slash new space slash new D N S colon, और जो न्यू dns हमारा कौन सा है वो है माइंडसोल डॉट इन, यानी कि ये हमारा नया डोमेन है। मैं यहाँ से एंटर करूँगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं group policy fixup utility version 1.1, और जो स्टार्ट हुआ था हमारा स्टार्ट फिक्सिंग ग्रुप पॉलिसी, उसके बाद यहाँ पर आ गया था start fixing site group policy links, और यहाँ पर आप देख सकते हैं start fixing non site group policy links, and जो हमारी जो कमांड है वो G P fixup tool executed with success. तो इसके बाद हमें यहाँ पर एक और कमांड लिखनी है G P fixup space slash old N B, यानी कि O L D N B colon I T four U space slash new N B colon M Y N D S O L Mindsol, and उसके बाद फिर से आपको एंटर करना है। तो यहाँ पर देखिए हमारी जो कमांड है वो G P fixup tool executed with success, यानी कि ये प्रॉपरली यहाँ पर रन हो गई है। तो अब आपको गाइज यहाँ से क्या करना है, अब यहाँ पे आपको एक और कमांड लिखनी है rendom R E N D O M space clean C L E A N and enter. तो यहाँ पर देखिए जो ऑपरेशन है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया है, the operation completed successfully. And उसके बाद जो आपको लास्ट कमांड है यहाँ से जो लिखनी है वो लिखना है rendom space slash E N D end and enter. तो ये वाली जो हमारी कमांड है वो भी सक्सेसफुली यहाँ से कंप्लीट हो गई है। तो गाइज़ अब हमें क्या करना है, अब हमें जाना है हमारे dns में। अब वहाँ से जाके प्रॉपरली हम लोग चेक करते हैं कि सारी चीज़ें वहाँ से चेंज हुई है या नहीं, यानी कि हम लोगों ने जो रीनेम किया है हमारे डोमेन का नाम वो प्रॉपरली चेंज हुआ है या नहीं। तो यहाँ से आप अपने सर्वर मैनेजर को रिफ्रेश कर लीजिए। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं जो हमारा जो डोमेन नेम है ऑलरेडी आप यहाँ माइंडसोल डॉट इन देख पा रहे हैं। तो अब अगर मैं यहाँ से जाता हूँ टूल्स में, टूल्स में जाने के बाद मैं जाता हूँ dns में, एंड dns में जाने के बाद मैं जाता हूँ I T four U D C zero one. तो इसके अंदर अगर मैं जाता हूँ यहाँ से, तो मैं इसको यहाँ से फुल स्क्रीन कर लेता हूँ। तो गाइस फॉरवर्ड लुकअप जोन के अंदर आपने देखा था कि हम लोगों ने I T four U dot in हमारा ऑलरेडी था, हम लोगों ने बनाया था माइंडसोल डॉट इन। तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं सारी एंट्रीज़ यहाँ पर आ गई हैं, यानी कि I T four U dot in में यहाँ पर आप जो एंट्रीज़ देख रहे हैं वो एंट्रीज़ अब माइंडसोल डॉट इन के अंदर आ चुकी हैं। तो गाइज़ अगर मैं यहाँ पर मैच करता हूँ I T four U dot in में, तो यहाँ पर देखिए जो हमारा जो विंडोज़ टेन एम थ्री है इस मशीन की हमारी एंट्री यहाँ पर नहीं हुई है। लेकिन यहाँ से आप देख सकते हैं आपके डोमेन कंट्रोलर और आपका जो एडिशनल डोमेन कंट्रोलर है वो यहाँ पर प्रॉपरली ट्रांसफ़र हो चुका है, यानी कि वहाँ उनकी एंट्रीज यहाँ पर आ चुकी है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ से जाता हूँ अपनी विंडोज़ टेन की मशीन पर, यानी कि इस मशीन को मैंने I T four U dot in के डोमेन में रखा था और यहाँ से मैं इसको कनेक्ट कर लेता हूँ।
तो लास्ट टाइम मैंने जो लॉगिन किया था वो administrator at I T four U dot in से किया था। अगर मैं यहाँ पर लॉगिन करता हूँ M Y N D S O L dot in और यहाँ से मैं लॉगिन करने का ट्राई करता हूँ तो देखिए, तो चलिए देखते हैं कि यहाँ से लॉगिन होता है या नहीं। तो देखिए यहाँ पर देख सकते हैं आप, आपके पास एक मैसेज आ रहा है, the security database on the server does not have a computer account for this workstation trust relationship. तो मैं यहाँ से फिर से टाइप करता हूँ एडमिनिस्ट्रेटर एंड एंटर। तो देखिए यहाँ पर बोल रहा है द यूज़र नेम और पासवर्ड इज़ इनकरेक्ट। तो ना कि तो ये हमारे ना ही फुली क्वालिफाइड डोमेन नेम से ले रहा है, ना ही हमारे एडमिनिस्ट्रेटर के अकाउंट से ले रहा है। तो गाइस इस केस में क्या करना होगा, हमें इसको रीज्वाइन कराना होगा। और रीज्वाइन करने के लिए गाइस क्या करना होगा, अगर फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर लिखता हूँ डॉट स्लैश, यानी कि पहले भी मैंने आपको बताया था कि आपको लोकल अकाउंट से लॉगिन करना है तो आपको डॉट स्लैश लगाना होता है। और मैं यहाँ पर लिखता हूँ आई ई यूज़र, यानी कि ये डिफ़ॉल्ट यूज़र है जो मशीन हमने डाउनलोड की थी, एंड यहाँ से मैं लॉगिन कर लेता हूँ। बिकॉज आप डोमेन अकाउंट से यहाँ पर लॉगिन नहीं कर पाएंगे, तो इसको अनजॉइन करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, डोमेन से निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ से लोकल एडमिन से लॉगिन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर देख रहे हैं आप I T four E dot in है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर वर्क ग्रुप में करना पड़ेगा, और फॉर एग्जांपल आप यहाँ पर लिख दीजिए वर्क, ओके ओके, एंड यहाँ से आपको यूज़र आईडी एंड पासवर्ड देना है। तो अब यहाँ पर आप कौन सा यूज़र आईडी एंड पासवर्ड देंगे, अगर आप लिखेंगे खाली एडमिनिस्ट्रेटर एंड उसके बाद यहाँ पर लिखते हैं पासवर्ड, तो चलिए देखते हैं कि ये इसको अनजॉइन करता है या नहीं। तो देखिए यहाँ से हम लोगों ने एडमिनिस्ट्रेटर का पासवर्ड दिया, यानी कि हम लोगों ने फुली क्वालिफाइड डोमेन उसमें ऐड नहीं किया था, सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटर लिखा था। तो एडमिनिस्ट्रेटर के पासवर्ड से ही हम लोगों ने ये अनजॉइन कर लिया। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, फिर से हम लोकल एडमिन से लॉगिन करेंगे और उसके बाद हम लोग माइंडसोल को ज्वाइन करेंगे। तो तभी हमें ये देखना है कि हमारी एंट्री कहाँ पर बनती है। तो यहाँ पर मैं फिर से लॉगिन कर लेता हूँ एंड यहाँ पर मैं लिखूँगा S Y S T M dot C P L change, यहाँ पर मुझे लिखना है माइंडसोल डॉट इन। तो देखिए यहाँ से हमारी जो मशीन है वो माइंडसोल डॉट इन डोमेन में ज्वाइन हो गई है। ओके, क्लोज एंड रीस्टार्ट। तो अब ये देखते हैं कि ये हमारी जो एंट्री बनी हुई है dns की, ये कहाँ पर बनी है, यानी कि कौन से जोन में बनी है, वहाँ पर I T four U dot in की प्राइमरी जोन में बनी है या फिर माइंडसोल डॉट इन। तो यहाँ पर मुझे क्या करना होगा, यहाँ से मैं करूँगा रिफ्रेश। तो रिफ्रेश करने के बाद तो यहाँ पर अभी देख सकते हैं हमारे पास एंट्री नहीं आ रही है। अगर मैं I T four U dot in में जाता हूँ तो यहाँ से ये मेरी पुरानी ही एंट्री है यहाँ पर। तो वेट करते हैं पहले मशीन को ऑन होने का।
तो यहाँ से मैं क्या करता हूँ, डोमेन अकाउंट से लॉगिन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने लॉगिन कर लिया है और मैं यहाँ पर कमांड में लिखता हूँ हु एम आई। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये जो है माइंड सोल एडमिनिस्ट्रेटर अकाउंट है। एंड फिर से चलते हैं हमारे डोमेन कंट्रोलर की मशीन पर। यहाँ पर मैं करूँगा रिफ़्रेश। तो रिफ़्रेश करने के बाद देखिए यहाँ पर जो है वो एंट्री आ गई है विंडोज़ टेन एम थ्री एंड ये जो मशीन है हमारी माइंडसोल डॉट इन के अंदर बनी है। I T four U dot in के अंदर सिर्फ हमारी जो मशीन थी उसकी एंट्री यहाँ पर ट्रांसफ़र नहीं हुई थी। तो गाइज़ इसके अलावा भी काफ़ी सारे और मेथड्स भी होते हैं जहाँ पे हम काफ़ी और सारी चीज़ें भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, लेकिन वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊँगा MCSA के एडवांस कोर्स में। तो अभी फ़िलहाल मैंने बताया कि आपके अंदर dns की जो एंट्री थी, जो मेन सर्वर की जो रीनेम जो हुआ था, जो सर्वर की एंट्री थी, वो वहाँ से यहाँ पर ट्रांसफ़र हो गई यानी इस जोन में। तो अगर यहाँ से हम देखते हैं अपना एडिशनल डोमेन कंट्रोलर, अगर मैं यहाँ से लॉगिन करता हूँ अपने एडिशनल डोमेन कंट्रोलर पर, तो यहाँ से मैं लॉगिन करके चेक कर लेता हूँ कि वहाँ पर भी नाम चेंज हुआ है या नहीं। तो वहाँ पर भी हम लॉगिन करेंगे और आप देखेंगे कि वहाँ पर भी वो सारी एंट्रीज आ गई होंगी जो यहाँ पर इस सर्वर पर थी, यानी कि उसका जो नाम है वो चेंज हो चुका होगा। एंड यहाँ से जाता हूँ मैं लोकल सर्वर में, तो देखिए यहाँ पर भी इसका ये नाम चेंज हो चुका है। और गाइस अब हमें फ़िलहाल क्या करना है, अगर आप कंप्यूटर नेम देखते हैं तो यहाँ पर अगर कंप्यूटर नेम में जाएंगे और चेंज पे क्लिक करते हैं, क्लिक ओके, तो यहाँ पर देखते हैं अभी भी आपके पास जो आपका जो फुल कंप्यूटर नेम है वो यही आ रहा है I T four U A D C zero one dot I T four U dot in, यानी कि फुली क्वालिफाइड डोमेन नेम। अब इसको चेंज करने के लिए हमें क्या करना होगा, हम यहाँ पर क्लिक करेंगे मोर पे, और मोर पे जाके आपको यहाँ पर I T four U dot in की जगह लिख देना है माइंड सोल डॉट इन, यानी कि mind soul M Y N D S O L dot in, और ये आपको टिक करके रखना है change primary D N S suffix when domain membership changes, click okay, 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 close and restart. Same चीज़ हम लोग करेंगे हमारे सेम चीज़ हम लोग करेंगे हमारे डोमेन कंट्रोलर पर। तो यहाँ से अगर मैं जाता हूँ सर्वर पे, लोकल सर्वर, यहाँ से आपको जाना कंप्यूटर नेम पे क्लिक करना है, चेंज, ओके। तो यहाँ भी आप देख रहे हैं I T four U dot in आ रहा है, तो इस पर भी आप क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर आप लिख देंगे mind soul dot in, click okay, okay, close, restart now. And यहाँ से मैं फिर से लॉगिन कर लेता हूँ।
तो यहाँ से मैं जाऊँगा लोकल सर्वर में। तो लोकल सर्वर पे अगर मैं यहाँ पर फिर से कंप्यूटर नेम पे क्लिक करता हूँ, चेंज, क्लिक ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी हमारी जो मशीन का नाम है वो हो गया I T four U D C zero one dot Mindsol dot in, यानी कि ये हमारा फुली क्वालिफाइड डोमेन नेम हो गया है इस मशीन के लिए। एंड सेम चीज़ अगर मैं जाता हूँ एडिशनल डोमेन कंट्रोलर पे, तो वहाँ से चेक कर लेते हैं कि एडिशनल डोमेन कंट्रोलर पर भी वो चीज़ है। तो यहाँ से भी हम लोग चेक कर लेते हैं कि हमारे जो एडिशनल डोमेन कंट्रोलर का नाम है वो चेंज हुआ है या नहीं। तो यहाँ से जाता हूँ मैं लोकल सर्वर में, और यहाँ से मैं क्लिक करता हूँ I T four U A D C zero one change, click okay. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा जो फुल कंप्यूटर नेम है वो चेंज हो चुका है। तो I hope guys यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा कि कैसे हम अपने डोमेन को रीनेम कर सकते हैं, यानी कि हमारा जो डोमेन का नाम है कैसे हम लोग उसको रीनेम कर सकते हैं और क्या-क्या स्टेप्स हमें फॉलो करने होते हैं। तो गाइस इस टॉपिक में इसके अलावा भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं इसी से रिलेटेड, बट वो मैं आपको बताऊंगा MCSA के एडवांस कोर्स में। बट अभी फ़िलहाल के लिए ये यहाँ तक आपको पता होना चाहिए, अगर आपको कोई रीनेम करना है तो आप कैसे वो रीनेम करेंगे। तो मेरी रिकमेंडेशन ये है कि आप इस प्रैक्टिकल को ज़रूर करके देखें, क्योंकि ये आपको लाइफ में हो सकता है कभी ना करना पड़े, या फिर आपसे इंटरव्यू में पूछा जाता है, या हो सकता है कि आपके पास ऐसी कोई सिचुएशन आ जाए जहाँ पे आपको रीनेम करना पड़े। तो गाइस मेरे 11 ईयर्स के करियर में मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैंने ये एक बार परफॉर्म किया है, यानी कि पिछले 11 साल में ये सिर्फ मैंने एक बार एक कंपनी में परफॉर्म किया है। बट इसके जो चांसेस है वो ज़्यादा नहीं होते हैं, क्योंकि कोई भी कंपनी इस्टेब्लिश होने के बाद अपना नाम चेंज नहीं करती है। लेकिन अगर फिर भी अगर किसी कंपनी को अपना नाम चेंज करना पड़े तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपको DomainRenaming कैसे करना है। एंड गाइस ट्रस्ट मी, ये आप इजीली कर सकते हैं। आपको सिर्फ 2 से 3 बार प्रैक्टिस करनी है और उसके बाद आप ये इजीली कर सकते हैं। तो I hope आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करने के साथ साथ शेयर ज़रूर करें और आने वाली नई MCSA की वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए मिलते हैं आपसे MCSA की नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.